इस वीडियो को देखने के लिए हैड़फॉन्स यूज करें तो आपका फिर से स्वागत करता हूँ अपने वीडियो में आज हम लोग जानेंगे रवी जी का दिल्ली का सफर रवी जी का दिल्ली का सफर आसान तो नहीं था हर चीज के लिए पैसे लगते थें किसी तरह रहने खाने का वेवस्था हो गया पर वो भी ज़्यादा दिन तक नहीं चला समय निकलता जा रहा था पर परहाई करने का कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा था रवी जी के कानों में उनके पिता की बाते गुंज रही थी वे एक असफल लड़के बनकर वापस गाउं नहीं जाना चाते थे इतने में उन्हें कई लोगों के द्वारा पता चला कि ये कोर्स काफी सस्ता होता है पर ये बहुत मुश्किल कोर्स है इसमें बहुत पढ़ना होता है इस कोर्स को पूरा करने में 97% बच्चे असफल हो जाते हैं इस कोर्स को सिर्फ और सिर्फ 3% बच्चे ही सफलता पुरवक पूरा कर पाते हैं इस कोर्स में अंग्रेजी की अच्छी जानकारी होनी चाहिए थी और रवी सर बिहार के बच्चे थे और बिहार के बच्चों में टाइलेंट होता है लेकिन अंग्रेजी बोलने में मानो पहार तूटता है पर C.A. का कोर्स काफी सस्ता था इसमें पैसे कम खर्च होते थे रभी जी ने सुचा कि अगर पढ़ने से ही होगा तो मैं कर लूँगा क्योंकि मैं और कुछ कर नहीं सकता मेरे पास अंक नहीं है ना मेरे पास पैसे है और मैं असफल बनकर घर नहीं जा सकता बस उन्होंने अपनी मैनत पर विश्वास किया और कमपनी सेकेटरिक कोर्स में एडमिसन ले लिया सायद किसी ने ठीक ही कहा है जो अपने कदमों की काबलियत पर विश्वास करते है वही अक्सर मंजिल पर पहुँचते है और रवी सर ने करी मैनत को अपना हत्यार बनाया और सफलता को अपना गुलाम बनाया इस कोर्स को पूरा करने में रवी जी को लगबग 6 वर्स लगे CS Foundation एवं Intermediate के एकजाम में कई बार असफल हुए इन 6 सालों में रवी जी को बहुत सारे समस्याओं का सामना करना पड़ा एक एक पैसे के लिए तरसना पड़ा वे एक वर्सों तक अपने जूनियर से एकाउंट सीखते थे उन्होंने मुंभली बेची जुगी जोपनी में रहें और अपने पढ़ाई के लिए समय भी बचाते थे इस सफर में रवी जी ने अपने लक्ष को कभी नहीं छोड़ा और ना कभी घवराएं दिशंबर 2007 में Company Secretary के सभी परिच्छाओं के ग्रुप को प्रथम परियास में पास किया जैसा कि हमने पहले वीडियो में जाना कि संगर्ष करने वालों की कभी हार नहीं होती संगर्ष से कभी डरे नहीं संगर्ष जो करते हैं वही लक्ष को हांसिल करते हैं अब रवी भुषन एक सफल इंसान बनकर अपने घर थमहा वापस जा रहे थे उन्होंने अपने पिता के चर्णों को चुआ और आसिरवाद लिया इनके पिता ने बरे गर्भ से खा आज मेरा बेटा मुझसे भी बरा हो गया मुझे मेरे बेटे पर गर्भ है रवी भुषन के संगर्ष और मेहनत तथा कठनाईयों का फल मिला इस तरह गाउं का एक असफल लड़का अपने गाउं एवं जिला एवं कमिशनरी का प्रथम सेकेटरी बना आज बिहार के प्रथम सेकेटरी जो सेकेटरी इंस्टिटूट के एक ग्रेट चैप्टर के दो दो बार चेयर्मेन जैसे सम्मानित पत पर पहुंचें एक छात्र के रूप में C.A. कोर्स में सामिल होने के बाद वो हमेशा कमपनी सचीप के पेशे का अभ्यास करना चाहते थे और उन्होंने कमपनी सेकेटरी बनते ही नौकरी नहीं करने का फैसला लिया और practicing company secretary के तौर पर अभ्यास करना शुरू कर दिया रवी जी बताते हैं कि एक बार डेली में कुछ काम नहीं था तो वो एक property dealer के पास नौकरी मांगने को गए थे तो property dealer ने नौकरी देने से इंकार कर दिया रवी जी उस property dealer का मन ही मन धन्यवाद देती है वो उन्हीं नौकरी नहीं दिये अन्यवाद आज रवी जी नौकरी की करते हैं और company secretary नहीं बन सकते हैं practicing company secretary के तौर पर काम करना आसान नहीं था इसके लिए अपना office, staff, computer रित्यादी चाहिए था और स्थाथ ही contacts भी जहां से client आते हैं रवी जी ने अपना पहला laptop loan लेकर दिया उसी से practice किया करते थे रवी जी के life में बहुत सारी परिशानिया आई पर उन्होंने अपने सिद्धानतों को नहीं छोड़ा और अपने character को हमेशा बनाए रखा आज कल रवी जी practice के साथ साथ एक corporate trainer और प्रेरक वक्ता भी हैं भारत के सर्वच परिच्छा UPSC के द्वारा चैनित ICLS अधिकारियों को भी परिच्छन देते हैं इनके लिखे गए कई लेक विविन समाचात पत्र मैगजी ऑनलाइन पोटल पर प्रकासित हुए हैं रवी जी कई बार समाचात चैनलों पर लाइब डिवेट में एक विशेशग्य के रूप में आते हैं उनका एक slogan है अपने दिल से पुछो प्राय दिल का हाल रवी सर की जिवनी को जानकर हमें पांच सफलता के मूल मंत्र मिलें जो हमारी जिंदगी को बदल सकती है पहला कि रवी जी ने अपने आत्म विश्वास को बनाए रखा और उमीद को यकीन में बदला तो हमें आत्म विश्वास कभी नहीं खोना चाहिए दूसरा गलतियों से सीखना रवी जी ने अपने जिंदगी में काफी गलतिया कि वो कई वार असफल रहें परन्तु इसमें सबसे महत्पुन ये था कि उन्होंने अपनी गलती से सीखा और मुश्किलों को कहा ज़रा समलकन आना मैं बदल गया हूँ मैं अपनी गलतियों से सीखता हूँ तिसरा दूसरों को कभी दोस मत देना हर खामोस इंसान के भीतर एक तूफानी समंदर चीपा है इस बात को भली भाती सावित किया एक असफल लड़के ने जो सफल बन कर आया इस असफल लड़के ने एक प्रॉपर्टी डीलर से नौकरी मांगा था पर नौकरी ना मिलने पर रवी जी ने उन्हें दोस नहीं दिया बलकि उनका धन्यवाद दिया इसलिए दूसरों को दोस मत देना चौथा मन को मजबूत बनाओ रवी जी जुगी जोपरी में रहें पानी और बादाम बेशने तक के सफर को देला पर हिम्मत कभी नहीं हारा अपने मन को हमेशा मजबूत बनाए रखे और अपने लक्ष के प्रति एक आगर चित्थ है पांचमा हमेशा धायरे बनाए रखो सफलता दूर हो सकती है लेकिन उसका आना अनिवार है रवी जी अपने करियर में कई वार असफल हुएं पर उन्होंने धैरी को नहीं छोड़ा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सस्क्राइब सेयर करें थैंक यू दोस्तों जै हिंद